नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyWithAMC. दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर रेलवे की तरफ से एक नए अपडेट आ गए हैं। तो क्या है अपडेट, सब कुछ हम लोग इस वीडियो में जानने वाले, बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, आप लोग इसे अंत तक जरूर देखें और इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि सभी तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो आप लोग देख सकते हैं आज ये नोटिस जारी किए गए हैं आधार सत्यापन संबंध में 2024 में जारी होने वाले। यहाँ पर देखते हैं केंद्रीकृत रोजगार सूचना सीएन के आवेदक उम्मीदवार ध्यान दे, आधार सत्यापन को लेकर यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। तो क्या नोटिफिकेशन में कंप्लीट हम लोग पढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखते सबसे पहला जो ऑप्शन है एक में दिया गया है कि आवेदकों उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी द्वारा जारी विभिन्न केंद्रीकृत रोजगार सूचनाओं के लिए आवेदन करते समय अपनी पहचान आधार सत्यापन के माध्यम से प्रमाणित करें। आधार सत्यापन मोड के माध्यम से आरआरबी आवेदन प्रस्तुत करने से आवेदकों के लिए परीक्षा केंद्र में प्रवेश आसान हो जाएगा और परीक्षा के बाद की प्रक्रिया भी सरल हो जाएगी। दूसरा में पढ़ें तो दूसरा लिखा हुआ है कि जिन आवेदकों उम्मीदवारों ने 2024 के दौरान आरआरबी द्वारा जारी सीएन के लिए अपने आवेदन पहले ही आधार के अलावा अन्य दस्तावेजों जैसे कि driving licence, passport, PAN, voter ID आदि का उपयोग करके जमा किए जमा कर दिए हैं, वे RRB apply G O V dot in पर अपने उपयोगकर्ता क्रेडेंशियल के साथ लॉगिन करके आधार सत्यापन पूरा कर सकते हैं। यह आधार सत्यापन एक बार की प्रक्रिया है और यह सभी वर्तमान और भविष्य की नौकरी अधिसूचनाओं और आवेदनों के लिए स्वचालित रूप से मान्य होगी। तीसरा यहाँ पे दिया गया है कि रेलवे भर्ती बोर्ड किसी तीसरी पार्टी के साथ आधार विवरण को ना तो सहेजेंगे या ना ही साझा करेंगे और ना ही संबंधित सीएन के उद्देश्यों के अलावा किसी अन्य उद्देश्य के लिए उसका उपयोग करेंगे। चौथा ये कि उम्मीदवार चौथा ये यहाँ पे है कि उम्मीदवार को सलाह दी जाती है कि वे भर्ती प्रक्रिया पर नवीनतम अपडेट के लिए केवल रेलवे भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर ही देखें, कृपया अप्राधिकृत स्रोतों द्वारा गुमराह ना हो। तो ये नोटिस जारी किए गए आज ही, यानी कि उनतीस आठ दो हज़ार चौबीस के नोटिस जारी किए गए हैं रेलवे की तरफ से। तो आप लोगों को बता दें कि रेलवे में जिन लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया था, आधार कार्ड मैंडेटरी है, विदाउट आधार कार्ड के आप लोग ना तो एग्जाम दे सकते हैं ना ही आपके फॉर्म आगे प्रोसेस में आएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने अपने फॉर्म को भरा है और आधार से लिंक नहीं है, आधार यानी कि आधार अपने डॉक्यूमेंट में नहीं दिया है, तो आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। यहाँ पे दो नंबर पर पढ़ सकते हैं, यहाँ पे W W W dot R R B apply dot G O V dot in पर जाके अपना उपयोगकर्ता जो क्रेडेंशियल आपका डैशबोर्ड जो है, जो प्रोफाइल आपने रजिस्ट्रेशन किया था, वहाँ पे आप लोग अपडेट कर लीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है कि जिन आवेदकों उम्मीदवारों ने 2024 के दौरान आरआरबी द्वारा सीएन के लिए अपने आवेदन पहले ही आधार के अलावा अन्य दस्तावेज यानी कि आधार के अलावा जिन्होंने ऐसा किया है उनको अपडेट कर लेना है। बाकी एक बार आप लोग भी जिन लोगों ने आधार कार्ड के साथ ही अप्लाई किया था उन लोगों को भी एक बार चेक कर लेना है, क्योंकि फिर दोबारा मौका नहीं मिलेगा तो फिर आपको पछताना होगा। इस वजह से आप लोग एक बार चेक जरूर कर लें। मिलते हैं फिर नए अपडेट के साथ। कोई यदि सवाल हो तो आप लोग नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके कमेंट्स का रिप्लाई जरूर से जरूर दिया जाएगा। Thank you, मिलते हैं नए वीडियो में।